अनंत चतुरदशी पर्व मनाया गया धूमधाम से भगवान विश्णु को समर्पित पर्व अनंत चतुरदशी भागलपूर के आसपास के सभी छेत्रों में धूमधाम से मनाया गया युवक और युफ्तियों ने उपवास रग कर कलश पर अस्ट दल कमल की तरह बने बरतन में कुष से निर्मित अनंत की अस्थापना कर भगवान विश्णु की पूजा अर्चना की कच्चे सूत से बने चौदै गाठ वाले अनंत की पूजा कर लोगों ने अपनी आस्था जताई कथा सुनकर घर में सुक शांती वैभव और यश्की खामना की कथा के बाद प्रोशों ने दाहिने और महिलाओं ने बाय भूजा पर पीले रंग के अनंत का धागा बांध मिश्थान वा पकवान खाये वहीं पुजारियों ने बताया कि पौरानिक माल्यता के अनुसार महाभारत काल से अनंत चतुरदशी व्रत की शुर्वात हुई है यह भगवान विश्णू का दिन माना जाता है अनंत भगवान ने च्रिष्टी के आरंब में चौदे लोकों की द्रशना की थी इन लोकों क का पालन और रक्षा करने के लिए वर स्वयम भी 14 रूपों में प्रकट हुए थे जिससे वे अनंत प्रतीत होने लगे इसलिए अनंत चतुरदशी का व्रत भगवान विश्णू को प्रसंद करने और अनंत फल देने वाला माना गया है अगाल में प्रच्वा गवान वाल बेह प्रतर भी जाए आप जाए हैं अप्रम कार्दाएं का अप्र काप्षी दृश्यां से कहाँ सब्सक्तिकन ये जो ट्याएं को आगे इसाने अज़मादमें को एक्षा है प्रींद्यां सिर्थाने यृट कर दो अपांऊ आप बैं आपक समय व समय